Hello friends, simple fashion Sakhi में आपका बहुत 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 स्वागत है। इस वीडियो में आज हम बनाएंगे दो पॉकेट वाला खूबसूरत mobile pouch बहुत ही आसान तरीके से। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। mobile pocket cover बनाने के लिए कपड़े की लंबाई लेंगे नौ इंच, कपड़े की चौड़ाई लेना है साढ़े बाईस इंच और एक कपड़ा लेना है जिसकी लंबाई लेना है चौदह इंच और कपड़े की चौड़ाई लेंगे पौने छः इंच और सेम साइज में उसी माप के दोनों के अस्तर के कपड़े लेंगे। चौदह इंच वाले अस्तर के कपड़े को इस तरह फोल्ड कर लेंगे और एक साइड से तीन इंच पर निशानी लगा लेना है और अब इसको गोलाई देना है। इस तरीके से गोल राउंड में गोलाई देना है और अब गोलाई के राउंड के हिसाब से कपड़े को कर लेना है कट। कपड़े को कट करने के बाद सीधा कर लेंगे। यहाँ पर मैंने अस्तर के ऊपर मेन फैब्रिक को उल्टा रखा है। दोनों कपड़ों को पिन अप करके तीनों साइड से सिलाई लगा लेना है। पिन अप करने से सिलाई लगाने में आसानी जाती है और कपड़ा इधर उधर नहीं सरकता, इसलिए कभी भी अस्तर को पिन अप करके ही सिलाई लगानी चाहिए। मैंने यहाँ पर कपड़े को तीनों साइड से सिलाई लगा ली है। अब पिंस निकाल लेते हैं और कपड़े को कर लेंगे सीधा और ऊपर से तीनों साइड से सिलाई लगा लेना है। साड़ी के मैचिंग के हिसाब से भी आप यह कवर बहुत आसानी से घर पे बना सकते हैं। दूसरा वाला मेन फैब्रिक का कपड़ा लेंगे, इसको इस तरह फोल्ड करेंगे और इसका सेंटर पॉइंट निकाल के इसको सीधा कर लेंगे। एकदम बीच में निशानी लगा लेते हैं। दूसरे वाले कपड़े को भी फोल्ड करके बीच में सेंटर पॉइंट का निशान लगा लेना है। अब दोनों निशानियों को एक के ऊपर एक रख के यहाँ पर सिलाई लगा लेना है। मैंने यहाँ पर भी कपड़े को पिन अप करके सिलाई लगा ली है। दूसरे वाले कपड़े को इस तरह फोल्ड करके ऊपर से रख देंगे अस्तर का कपड़ा। अब इसको पिन अप करके नीचे और ऊपर के दोनों साइड से सिलाई लगा लेना है। यह mobile pocket cover आप बहुत ही कम कपड़े में और झटपट आपके मैचिंग के हिसाब से आसानी से बना सकते हैं। मैंने दोनों साइड से सिलाई लगा ली है। अब कपड़े को कर लेते हैं सीधा। सीधा करने के बाद इस कपड़े पर भी ऊपर से दोनों साइड से सिलाई लगा लेंगे और हमने जो छोटी पट्टी लगाई है उसके कॉर्नर के हिसाब से दूसरे कपड़े पर नीचे तक रेशा खींच लेना है। दूसरे साइड से भी पट्टी के कॉर्नर से लेके नीचे तक दूसरे कपड़े पर रेशा खींच लेंगे। इस तरह की हम एक लेस लेंगे, जहाँ पर हमने कपड़े पर पट्टी ज्वाइन की थी वहाँ पर बीच में लेस लगा लेंगे। यहाँ पर दूसरे साइड से लेस को फोल्ड करके लगा लेंगे।
और अब कपड़े पर जहाँ से हमने लाइन खींची थी वहाँ पर लेस को फोल्ड करके इस तरह लगाएंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा लेना है। इसको बरोबर लाइन पे रखते हुए पूरी सिलाई लगा लेंगे। लेस को पट्टी के किनारों से इस तरह सिलाई लगा के अटैच करना है। पट्टी के तीनों साइड से किनारों पे इस तरह लेस को सिलाई लगा के अटैच करना है। और आप दूसरे साइड से जो लाइन खींची थी उसके ऊपर नीचे तक लेस को लगा लेना है। यहाँ पर लेस को फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। यह लेस mobile pouch तैयार होने के बाद पाउच के सामने के तीनों साइड से आएंगी। अब हम वेलक्रो का एक इंच का टुकड़ा लेंगे और वेलक्रो को खोल लेना है। वेलक्रो के एक साइड को पट्टी के गोलाई वाले साइड में बीचों बीच लगा लेना है। दूसरे कपड़े पर भी इस तरह निशान लगा के वेलक्रो का दूसरा भाग लगा लिया है। मैंने यहाँ पर मेन फैब्रिक की तीन इंच की पट्टी ली है जिसकी चौड़ाई है सवा इंच। पट्टी को एक साइड से फोल्ड करेंगे, दूसरे साइड से फोल्ड करेंगे और फिर से फोल्ड करके ऊपर से सिलाई लगा लेना है। अब इसके सेंटर पॉइंट का निशान लेना है। कपड़े को फोल्ड करके एकदम बीचों बीच निशान लगा लेना है। अब कपड़े को खोल के पट्टी को निशानी के ऊपर सिलाई लगा के अटैच कर लेना है। दो तीन बार सिलाई लगा के इसको अच्छे से अटैच करना है। इस पट्टी पर पक्की सिलाई ले ली है, एक्स्ट्रा पट्टी को कट कर लेंगे। पट्टी के नीचे के साइड से लेस लगा लेंगे तो पट्टी के नीचे की सिलाई और पट्टी का कॉर्नर लेस के नीचे छिप जाएगा। कपड़े को इस तरह उठा के बीच में से फोल्ड करना है और एक बार फोल्ड कर लेंगे और फोल्डिंग के साइड से इस तरह रेशा खींच लेंगे और अब फोल्ड से रेशा तक नाप लेंगे। यह आ रहा है सवा पाँच। आगे भी हम सवा पाँच पर एक निशान लगाएंगे। यहाँ पर भी एक सीधी रेशा खींच लेना है और अब एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे और अब कपड़े को कर लेते हैं उल्टा। दोनों कॉर्नर को एक के ऊपर एक रख लेना है और जो सीधे साइड से निशान लगाए थे उसको उल्टे साइड के ऊपर ले लेना है। निशान के हिसाब से मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली है। अब कपड़े को सीधा कर लेते हैं। वैसे तो हमने पहले ही रेशा खींच ली थी, एक बार और इसका माप ले लेते हैं। इस तरह डबल फोल्ड करके यहाँ पर निशान लगा लेंगे। इसको खोल के तीनों निशानियों को जोड़ लेंगे। इस रेशा के ऊपर सिलाई लगा लेना है। मैंने यहाँ पर नीचे तक सिलाई लगा ली है।
और अब कपड़े को इस तरह खोल लेना है बरोबर लेस तक। जैसे भी खोल लेंगे हमारे दो पॉकेट बरोबर तैयार हो जाएंगे। और अब यहाँ पर नीचे के साइड से सिलाई लगा लेंगे। इसे नीचे के साइड से पॉकेट लॉक हो जाएगा। देख सकते हैं इस तरह दो पॉकेट हमारे बन चुके हैं। और अब इसके ऊपर पट्टी को रख लेना है। इस तरह दोनों साइड से पट्टी और पॉकेट के ऊपर सिलाई लगा लेना है। इस तरह एक पॉकेट को हम ऊपर करेंगे और पट्टी को एक पॉकेट के साथ ज्वाइन कर लेंगे। दूसरे साइड से भी इसी तरह सिलाई लगा लेंगे। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमारा दो पॉकेट वाला mobile pouch तैयार है। पाउच के आगे और पीछे दोनों साइड से लेस अच्छे से लग चुकी है। मैंने यहाँ पर लेस का फूल बना लिया था। हम इस तरह इसको यहाँ पर अटैच कर लेते हैं, जिससे हमारा पाउच और खूबसूरत बनेगा। दोनों साइड से पॉकेट के बीच में दोनों पॉकेट को ज्वाइन कर लेते हैं टाके लगा के। यहाँ पर हम सुई धागे से दो तीन टाके लगा लेंगे। दूसरे साइड से भी टाका लगा लेंगे। वाह, खूबसूरत सा हमारा दो पॉकेट वाला mobile pouch तैयार है। अब हम यहाँ पर हुक बटन लगा लेते हैं। इस तरह हुक बटन को खोल लेंगे और यहाँ पे आई बटन में डाल देंगे। चाहो तो इस तरह दोनों साइड से डोरी भी लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको mobile pouch का यह वीडियो कैसे लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thanks for watching.